हेलो फ्रेंड्स तो दिखिए आज मैं क्रोशे का बहुत प्यारा डिजाइन लेकर आए हूँ और ये मैंने एक पैंसिल की हेल्प से बनाया है इसे और इसे बनाने के लिए भी देखिए मैंने ये सिंगल फंदे से चेन बनाई है सिंगल फंदे की और ये भी मैं उतनी बड़ी चेन बनाऊंगी जितना बड़ा मुझे अपने डिजाइनिंग के लिए चाहिए होगा चेन और इसे बनाने के लिए देखिए मैं चेन बना लूँगी और इस डिजाइन को आप किसी स्वेटर कारिगर्ण्स में भी बना सकते हैं या और भी कोई प्रोजेक्ट बना सकते हैं तो देखिए इसे बनाने के लिए मैं इस चेन इस तरह से पंदा इस फंदा बनाऊंगी और उसे पैंसिल में इस तरह से फसंगी आप एंसिल के बजाए किसी इतने पतले पाईप को या और भी कोई चीज को ले सकते हो मैं इसे आपको पैंसिल पे बना कर दिखा रहे हूं देखिए और इस से हर चेन से इस तरह से दो बार सिंगल फंदा बनाओंगी धागे इस तरह से बुलन की त्रेड से और पैंसिल फिर फसाती जाओंगी इस तरह से एक बार लिया फंदा फिर इस तरह से सिंगल फंद्य को इस तरह से पूरी चेन के हर सिंगल चेन से सिंगल फंदा बनाकर पूरे पैंसिल पर बनाती चली जाओंगी जितने भी बड़ा मैं सेंपल बनाओंगी आपको अपने प्रोजेक्ट के हिसाब से चेन बनानी पड़ेगी जब आप इस डिजाइनिंग का बनाओंगे तो दिखी मैं हर सिंगल चेन से इस तरह से बनाती चली जाओंगी फंदा पूरी चेन पर इसी तरह और पैंसिल पर फसाती चली जाओंगी आप अपने स्वेटर, कार्डिगन या किसी और प्रोजेक्ट के हिसाब से उतनी ये चोड़ी चेन बनाएंगे और इसी तरह पूरे फंदे दो बार में बना लेंगे जस तरह से मैंने बनाया है पूरी चेन पर इसी तरह देखिए एक बार इस तरह से सिंगल फंदा लिया और फिर उसी से एक और सिंगल फंदा और फिर पैंसिल पर फसाती चली जाओंगी सारे फंदो को इस तरह से मैंने पूरे फंदे फसा लिया है चेन के लास्ट तक और फिर उसके बाद में लास्ट में इस तरह से पूरे फंदे बनाने के बाद इस तरह से चेन ये फंदा लूँगी और फिर पूरी पैंसिल के फंदो को इस तरह से निकाल दूँगी उसके बाद देखिए मैं फंदो को इस तरह से एक दो तेन चार और पांच पांच फंदो को मैं इस तरह से सिंगल सिंगल करके बुन लूँगी और उसके बाद दिके एक दो तीन चार पांच और छे छे बार मैं सिंगल फंदे की चेन बना लूँगी और फिर इस तरह से आगे के फंदो को एक दो तीन चार पांच पांच सिंगल फंदो को इस तरफ से बुन लूँगी चेन के आप दिके एक दो तीन चार पांच सिंगल फंदे से बुन लूँगी और फिर ये दो फंदे हैं इन्हें भी सिंगल फंदे से बुन लूँगी इसके बाद मैं फाइफ फंदे और बुनूंगी इस तरह से सिंगल एक, एक एक करके दो तीन चार और ये पाँच पाँच फंदे बुनने के बाद देखिए इस तरह से जिस तरह से मैंने ये बीच में चेन बनाई है एक, दो तीन चार, पाँच छे, छे बार और फिर इसके बाद फाइफ फंदे इस तरह बुनूंगी एक एक करके सिंगल एक दो तीन चार पाँच पाँच फंदों को बुनने के बाद उसी तरह से क्रोशे पे एक दो तीन चार पाँच छे, साथ आठ नौ दस तस फंदों को क्रोशे पे ले लूँगी और एक साथ सिंगल फंदे से इस तरह से दो बार में बुनूंगी इस तरह से और फिर इस तरह भी फाइफ फंदे सिंगल एक एक करके बुन लूँगी इस तरह से हमारा ये डिजाइन दिखेगा कुछ दो और फाइफ फंदे बुनने के बाद मैं उसी तरह से फिर सिंगल फंदे से बुननूंगी फाइफ बार और इस तरह में ये तीन फंदे हैं मेरी बचे हुए तो मैं इनको बुन दूँगी आप इधर जितने भी बचे हुए हो बना सकते हैं चार या पाँच दिखिए फिर मैंने दू सैकिन रो डिजाइन के लिए भी मैंने जैसे फस्ट रो में बनाए थे फंदे पैंसिल के उपर मैंने बना लिए हैं सैकिन रो में मैंने बुनी थी ये डिजाइन टैन फंदों की और फाइफ फंदों की फाइफ फाइफ विदर उदर और चेन बीच में तो देखिए इस तरह से मैंने लाश्ट तक दुबारा उसके उपर फंदे बना लिए और उसके बाद इन फंदों को भी मैं निकाल लूँगी, उसके बाद मैं उसी तरह से इसे भी बुंदूँगी, दिखिए, और दिखिए इस स्टार्ट में मैं ये 5 फंदों को इस तरह से बुंदूँगी, थर्ड रो में किनारे से मैंने फाइब फंदों को बन दिया है अब देखिए फाइब फंदे जो हमने चेंड के उपर बनाये थे जो बीच में चेंड बनाये थी उसमें हमने टैन फंदे बनाये थे और टैन फंदों को फाइब में इस तरह बुन दूंगी किनारे से गिनकर फाइब फंदों को फाइब फंदों को बुनने के बाद इस तरह से फिर मैं चेंड बना दूंगी वही एक दू जो शिक्स बार गिनकर शिक्स बार मैं चेंड बना दूंगी जो मैंने नीचे फर्स्ट रोम में बनाई थी और उसके बाद मैं आगे से फाइब फंदे गिनकर बना लूंगी दो टीन चार और ये पाँच जो चेंड के ऊपर हमने 10 फंदे बनाए थे उसके ऊपर हमने पाँच दूसरी तरफ बूंदिये पाँच इस तरफ और बीच में चेंड बना ली 6 बार और देखिए उसके आगे हम ये 10 फंदे गिनकर जिस तरह से हमने नीचे साइकंड रो में बनाये थे डिजाइनिंग के तो देखिए 10 फंदे गिनकर ये हम इस तरह से बुन देंगे और फिर 5 फंदे इस तरह से बना लेंगे ये एक दो तीन चार और पांच पांच बार हम सिंगल फंदा बुनने के बाद फिर इस जगे पिर हम सिक्स बार चेन बना लेंगे सिंगल फंदे एक दो तीन चार पांच और छे उसके बाद 5 फंदे फिर बुन दोंगी इस तरह गिनकर तो जो ये हम सिक्स फंदे की चेन बनाएंगे जो हमें इसकी डिजाइनिंग की सेकिंड रो बनाएंगे उसमें हम इस चेन की जगे पे 10 फंदे बनाएंगे और जो हमारे बीच में इस जगे से इसमें हम हर जगे से सिंगल सिंगल 10 फंदे बनाएंगे इस तरह से हम यहां से गिनकर 10 फंदे उसी तरह से बनाएंगे इस तरह से 10 फंदों को मैं बनाएंगे और आगे फिर 55 करके गिनकर 5 फंदे मैं सिंगल सिंगल बना लूँगी इस तरह से फिर 5 फंदे गिनकर एक और बना लूँगी मेरे 4 थे यह उसके बाद 6 बार चेन बना लूँगी गिनकर 6 बार चेन बनाने के बाद आगे फिर 5 सिंगल फंदे बन लूँगी एक दो तीन चार पांच और आगे जो फंदे बच्चे हैं साइट से तो जैसे स्टार्ट में मैंने 5 फंदों को एक साथ बना था यहाँ पर भी मेरे यह थर्ड किनारे से जैसे फस्ट रो की सेकेंड डेजाइन में बच्चे थे बुन दिये थे इसमें भी उतने ही देखिए इस तरह से बन गया है मारा यह प्यारा सा क्रोशिय और पैंसिल का डेजाइन तो दिखिए जहां से हमारे टैन फंदे एक साथ बुने जाते हैं बहाँ से मैं सिंगल सिंगल फंदे बनाओंगी टैन और जहां पे चेन है बहाँ पे मैं टैन फंदे चेन के बनाओंगी इसी तरह से मैं जितना बड़ा डिजाइन बनाओंगी बनाती चली जाओंगी अपने प्रोजेक्ट के लिए डिकि इस तरह से क्रोशिय से हम जितने हमारे चेन के डिजाइन से इस तरह से फसाते चले जाएंगे pencil पर उसी तरह से जैसे मैंने chain के उपर first row बुना था इस designing के लिए इस तरह से pencil में फसा कर तो दिखिए हमारे साब दिख रहा है कि जहां से हमने chain बनाई थी बहाँ पे हमारे ये 10 फंदे हैं बने हुए ये गिनकर और जो ये 10 फंदों का जहां पे design बनाते हैं हम वहाँ पे देखिए हम एक एक करके ये बनाते हैं और देखे ये देख दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस और फिर ये last के तीन फंदे जो मैं last में 5 फंदे बनूंगी और इसी तरह से मैं बुनकर पूरी पैंसिल पर इस तरह से फंदे चड़ाकर और इस तरह से निकालती चली जाओंगी और इस तरह से लाश्ट तक मैं जितना उड़ा फिरोजेक्ट मुझे बनाना होगा बनाती चली जाओंगी देखिए साफ दिख रहा है आपको अपने डिजाइनिंग में जो चेन है वहां से टैन फंदे बनाने है तब ही आपका डिजाइन सेम बनता चला जाएगा नहीं तो से बिगड़ भी सकती है और देखिए ये जो सिंगल सिंगल फंदे डिजाइनिंग के हैं बहाँ पर इसी तरह से देखिए जैसे यहां पर दीख रहा है साफ जो नीचे सिंगल फंदे का डिजाइन है बहाँ पर और देखिए ये लास्ट शुरू में फाइब फंदे मैंने लिए हैं फाइब को एक साथ बुन दूँगी जो हमारी चेन से इस तरह से बढ़ते चले जाएंगे यहां से अब दीखिए ये चेन जो थी हमारी सिक्स पर बनी थी उसके जो टैन फंदे तो फाइब मैं इधर बुन दूँगी इस तरफ जैसे हमारा बीच का चेन के ऊपर का डिजाएंग सेम बनता चला जाएं फाइब फंदे मैं इस तरह बुन दूँगी और चेन के बीच में एक दम जैसे देखिए ये चेन के बीच में मैं चेन ही बना लूँगी सिक्स बार गिनकर सिक्स बार चेन बनाओंगी मैं और उसके बाद चेन के आदे फंदे जो फाइव हैं उन्हें भी मैं सिंगल सिंगल करके बंदूंगी तो जो चेन पर हमारे टैन फंदे बनेंगे उसी से डिजाइन पूरे प्रोजेक्ट में चलता रहेगा और जो बीच के सिंगल फंदे बनते जाएंगे उनको हम एक बार में एक साथ टैन फंदों को देखी जैसे इस जगए के एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस तो यह जो इस प्रोजेक्ट के टैन फंदे इनको मैं एक साथ में सिंगल फंदे से बुनती चली जाओंगी इस तरह से तो इसका एक फंदा हो जाएगा एक साथ से देखिए इस तरह से इस तरह से और यह चेन पर टैन फंदे बनेंगे उनसे यह फाइव इधर गिनकर देखिए दो तीन चार और पाँच जो चेन के उपर हम टैन फंदे बनाएंगे उन्हें फाइव एक तरफ बुन देंगे फाइव एक तरफ और बीच में वही शिक्स बार गिनकर चेन बना देंगे जिससे हमारा डेजाइन जितना बड़ा प्रोजेक्ट बनाएंगे बनता चला जाएगा इस तरह से फाइब फंदे में फिर सिंगल सिंगल करके बन दोंगी और लास्ट तक इसी तरह से बनती चली जाओंगी यह मैंने छोड़ा सा सैंपल आप लोग को बना कर दिखाए दिखिए दोनों तरफ साइडों से भी सेम डिजाइन चलता चला जाएगा बीच में भी उसी साथ बुन देंगे तो अगर पसंद आया हो मेरे द्वारा ये क्रोशे और पैंसिल से बना हुआ प्यारा सा प्रोजेक्ट प्लीज जरूर बना कर देखिएगा मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें वीडियो को लाइक कीजिए कमेंट्स कीजिए शेयर कीजिए जि अवी जे जटे ऑलीज जू क üç फटोरलो पार सी बना वीडियो मेरे ये जप थम नाफे आया हो टना है प्यारा झाल पीजिए तो Ale वीजिए जा वीजिए ढांवे ícios मेंट्पड़ प्याराा झाल फ्कल तोर बना क को प्कल मेरे तो हमें और रो Chestnutर बand दोंट और रहिंए ऑय